Welcome to Vibha's Swad Rasoi. मैं हूं विभा और आज हम बनाएंगे kids special white sauce pasta, जो कि बच्चों को तो पसंद आता ही आता है, बड़ों को भी बहुत पसंद आता है। तो हम बनाएंगे white sauce pasta जो हेल्दी भी होगा और टेस्टी भी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हमने लिया है 150 ग्राम पास्ता, जिसे हम बॉईल करेंगे। तो बॉईल होने के लिए पानी मैंने रख दिया था पैन में, ये बॉईल हो रहा है। इसमें एक चम्मच नमक और एक चम्मच ऑयल डालेंगे। फिर पास्ता इसमें डाल के सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। इसे बिल्कुल सॉफ्ट नहीं करना है, थोड़ी कसर इसमें बाकी रहनी चाहिए, जिससे कि जब हम white sauce के साथ इसको पकाएं तो वो पक जाए अच्छे से। इसे कवर करके हम बॉईल होने देते हैं, तब तक हम इसकी सब्जियां तैयार कर लेते हैं। सब्जियां हम इसमें बहुत सारी डालेंगे, कुछ मैं डाल रही हूँ और इसके अलावा भी आप जो चाहें इसमें डाल सकते हैं, जिससे हमारा पास्ता बहुत ही हेल्दी तैयार हो। मैंने दो शिमला मिर्च ली है मोटे टुकड़ों में काट करके, बीन्स ली हैं थोड़ी सी, इन्हें भी छोटे छोटे टुकड़ों में काटा है। दो बड़ी गाजर हमने ली है, इसे भी छोटे टुकड़ों में काटा है। स्वीट कॉर्न ले लिया है थोड़ा सा मैंने। इसके अलावा white sauce बनाने के लिए मैंने ये 300 ग्राम दूध लिया है, दो चम्मच बटर लिया है और दो चम्मच लिया है मैदा। जितना बटर हमने लिया है उतना ही हमें मैदा चाहिए होता है, तभी परफेक्ट सॉस बन पाता है। इसके साथ मैंने लिया है एक चम्मच नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक छोटा चम्मच मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक बड़ा चम्मच पिज़्ज़ा मसाला मिक्स। तो हम सब्जियां तैयार कर लेते हैं। कढ़ाई में हमने दो चम्मच तेल बिल्कुल गरम कर लिया है, गैस हाई फ्लेम पे है। अब हम इसमें सब्जियां डालेंगे और उनको दो मिनट तक हाई फ्लेम पे पकाएंगे, भूनेंगे, क्योंकि हमें सब्जियों को बिल्कुल पकाना नहीं है। इसमें थोड़ा सा क्रंच बाकी होना चाहिए, तभी ये पास्ता में अच्छी लगती हैं। तो सारी सब्जियां हम इसमें डाल देंगे और इन्हें दो मिनट तक हाई फ्लेम पे भूनेंगे। सारी सब्जियां डाल दी हैं मैंने। हम इसमें थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा लाल मिर्च और थोड़ी सी काली मिर्च, थोड़ा सा स्पाइस मिक्स, ये सारी चीज़ें थोड़ी थोड़ी डाल देंगे, पूरा नहीं डालना है हमें अभी इसमें, और इसे दो मिनट के लिए भूनेंगे। इसी तरह मैंने सूपी स्वीट कॉर्न की रेसिपी भी दी हुई है, इसका लिंक आपको ऊपर आई बटन में मिल जाएगा। जब तक सब्जियां भुन रही हैं हम देख लेते हैं पास्ता हमारे उबल के तैयार हो गए हैं। इसके उबलते ही हमने इसको बिल्कुल ठंडे पानी से धोकर पानी निकाल के रख दिया है। तो ये बनने के लिए तैयार हो गए हैं बिल्कुल। इधर हमारी सब्जियां भी रेडी हो गई हैं। ये दो मिनट हो चुका है तो ये अच्छे से भुन गई हैं, ये देखिए। तो हम अब सब्जियों को निकाल देंगे और white sauce तैयार करेंगे।
सब्जियाँ निकाल दी हैं मैंने और इसमें हम बटर डाल देंगे। इसी कढ़ाई को यूज कर रही हूँ मैं। बटर को हमें सिर्फ मेल्ट होने देना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। अब इसमें हम मैदा डाल देंगे और इसको भून लेंगे। इसको भी बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, इसका कलर नहीं चेंज करना है हमें, बस थोड़ी सी खुशबू आने लग जाए इसमें, थोड़ी देर हो जाए, बस हम इसको उतना ही भूनेंगे। तो इसे हम भून लेते हैं, बहुत देर नहीं लगती इसको भूनने में। तो ये देखिए हमारा मैदा भुन के तैयार हो गया है, इसमें से तेल अलग होने लग गया है, अच्छा भुन गया है, खुशबू भी आने लग गई है अच्छी सी। तो अब हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालते हुए इसको फटाफट चलाते जाएंगे। हम चाहें तो विस्क की सहायता ले सकते हैं, नहीं तो चम्मच से भी हो जाता है। बस हमें चम्मच रोकनी नहीं है, इसको अच्छे से मिक्स करते हुए चलाना है, जिससे इसमें बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहने पाएँ। तो हम थोड़ा-थोड़ा दूध डालते जाएंगे, इसे चलाते जाएंगे और इसके बाद भी अगर इसमें गुठलियाँ रह जाती हैं तो आप इसको थोड़ा सा ठंडा होने दें और मिक्सी में 10 सेकंड के लिए चला दें। ये बिल्कुल अच्छा सॉस तैयार हो जाएगा। तो मैं तो चम्मच से इसको चलाती जा रही हूँ और ये बहुत बढ़िया सा सॉस बनके तैयार होने वाला है हमारा। इसे अच्छे से जल्दी-जल्दी चलाते रहें और थोड़ा-थोड़ा दूध डाल के ही इसको चलाएं। ये देखिए मैदा की सारी गुठलियाँ ख़त्म होती जा रही हैं, क्योंकि मैं इसे जल्दी-जल्दी से चलाती जा रही हूँ। बराबर चलाते रहने से इसकी गुठलियाँ भी ख़त्म होती जाएंगी और सॉस भी हमारा पक के तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा सॉस बनके तैयार हो गया है। हम चेक कर लेते हैं। तो चेक करने के लिए हमें क्या करना है, एक चम्मच लेंगे, उसे इस सॉस में डिप करेंगे। ये देखिए चम्मच को पूरा कवर कर रहा है, बिल्कुल भी गिर रही नहीं रहा है नीचे। इसका मतलब ये हमारा सॉस बनके तैयार हो गया है। अब हम इसमें जो बची हुई लाल मिर्च, काली मिर्च, पिज्जा स्पाइस मिक्स था, वो सारी चीज़ें इसमें ऐड कर देंगे। थोड़ा सा नमक भी हम इसमें डालेंगे और इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे। ये देखिए मैंने सबको मिक्स कर दिया है अच्छे से। अब बारी आ गई है सब्जियों की, तो हम इसमें सब्जियां ऐड कर देते हैं सारी। अगर आपको white sauce थोड़ा और पतला करना है तो आप और दूध डाल के इसे पतला कर सकते हैं। तो मैंने इसमें सब्जियां डाल दी हैं, इनको थोड़ा सा मिक्स करेंगे अच्छे से, सब्जियां अच्छे से इसमें कोट हो जाएं सॉस में। उसके बाद अब हम इसमें पास्ता डाल देंगे। मैंने इसमें चीज़ डाली है।
चीज़ क्यूब मैंने पूरा इसमें ग्रेट कर दिया है, आप चाहें तो मोजरेला चीज़ यूज कर सकते हैं। दोनों तरह के चीज़ इसमें बहुत अच्छे लगते हैं और चीज़ ज़रूर डालें, जितनी ज़्यादा चीज़ आप डालेंगे उतना ही टेस्टी ये white sauce pasta आपका तैयार होगा। तो अब हम इसमें पास्ता डाल देते हैं। पास्ता डाल के इसे अच्छे से चलाएंगे। पास्ता को white sauce से बिल्कुल कोट हो जाने देंगे। देखिए सारे पास्ते में अच्छी सी कोटिंग हो गई है white sauce की। फिर भी अगर आप चाहते हैं कि थोड़ा ये और गीला रहे तो आप इसमें दूध ऐड करके थोड़ा सा पका दें। ये हमारा पास्ता रेडी हो गया है। मैंने इसे सर्व करने के लिए निकाल लिया है। आप देख सकते हैं कितना बढ़िया पास्ता बनके तैयार हुआ है। ये बच्चों को तो पसंद आता ही है, साथ ही साथ बड़ों को भी बहुत पसंद आता है। मैंने इसमें ऊपर से थोड़ा चीज़ और ग्रेट किया है, रेड चिली फ्लेक्स डाले हैं और साथ में पिज़्ज़ा मसाला मिक्स भी डाला है। तो ये बहुत ही ब्यूटीफुल दिख रहा है और बहुत ही टेस्टी है। तो इसे आप ज़रूर ट्राई करें घर पे और मेरे साथ अपने व्यूज़ भी शेयर करें। साथ ही अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ में। Till then.